तो जी हाँ दोस्तों, क्या आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर Gmail account को रिकवर करना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आ चुके हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Gmail account को रिकवर कैसे करें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने जो मोबाइल फ़ोन में का जो आपका यहाँ पर दोस्तों डेटा है उसको यहाँ पर आपको ऑन करना है। अब जैसे भी ये डेटा ऑन करेंगे, ये डेटा ऑन करने के बाद अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। अब मान लो दोस्तों, जैसे भी आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन करेंगे, सेटिंग्स ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, नीचे आना है। जैसे भी आप यहाँ पर धीरे धीरे से नीचे आएंगे, अब ये नीचे आने के बाद आपके यहाँ पर नीचे में गूगल का आपको बटन देखने को मिलता है। तो जैसे कि आपको ये गूगल वाले बटन पे आपको हल्का सा एक बार क्लिक करना है। अब मान लो जी दोस्तों, जैसे भी आप यहाँ पर गूगल वाले बटन पे क्लिक करेंगे, ये जो आपका गूगल सर्विस है कुछ ऐसा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अब आपके यहाँ पर ऊपर के साइड में थ्री डॉट देखने को मिलते हैं। तो जैसे कि आपको उस थ्री डॉट पे क्लिक करना है। अब जैसे भी आप उस थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, अब उस थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने आपको यहाँ पर एक हेल्प का बटन देखने को मिलता है। तो जैसे कि आपको ये हेल्प वाले बटन पे क्लिक करना है। अब मान लो दोस्तों, जैसे भी आप हेल्प वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब ये हेल्प वाले बटन पे क्लिक करने के बाद अब ये जो आपका हेल्प का जो पेज है, ये पेज आपको यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अब आपको यहाँ पर नीचे में आप देख सकते हो सर्च हेल्प, आपको ये वाला आपको बटन देखने को मिलेगा। तो जैसे कि आपको सर्च हेल्प वाले बटन पे क्लिक करना है। अब मान लो जैसे भी आप यहाँ पर नीचे सर्च हेल्प वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब इस बटन पे क्लिक करने के बाद अब आपके यहाँ पर क्या टाइप करना है वो दोस्तों आप यहाँ पर ध्यान से देख लेना। तो जैसे कि आपको यहाँ पर लॉस्ट और स्टोलन फ़ोन, तो जैसे कि दोस्तों हमारे यहाँ पर जो इंटरनेट है वो थोड़ा सा यहाँ पर स्लो चल रहा है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर फिर से इस पे यहाँ पर सर्च हेल्प वाले बटन पे क्लिक करके मैं यहाँ पर फिर से यहाँ पे ट्राई करता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे में आ चुका है लॉस्ट और स्टोलन फ़ोन। अब ये इतना यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको स्पेलिंग सही तरीके से देख लेना है। इतना टाइप करके नीचे आपको सर्च वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जी हाँ दोस्तों, अब मान लो जैसे भी आप यहाँ पर नीचे सर्च वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब ये नीचे सर्च वाले बटन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने फिर से कुछ ऐसा नया पेज ओपन होकर आ जाता है। अब ये नया पेज ओपन होकर आने के बाद अब आपके यहाँ पर ऊपर के साइड में आप देख सकते हो fix common issue with two step verification, आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। अब इस बटन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने कुछ ऐसा नया पेज आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ये नया पेज क्या है, अब आपके यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपके यहाँ पर एक नीचे में री रिकवर योर अकाउंट, आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। अब मान लो जैसे भी आप इस बटन पे क्लिक करेंगे, अब इस बटन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। अब इन दोनों ऑप्शन में से आपके यहाँ पर क्या करना है, नीचे में आपको tips to complete account recovery step, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। अब जैसे भी आप इस बटन पे क्लिक करेंगे, इस बटन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने दोस्तों कुछ ऐसा नया पेज आपको देखने को मिलता है। अब ये ऐसा नया पेज आने के बाद अब आपको यहाँ पर फिर से क्या करना है, अकाउंट रिकवरी पेज, आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। अब मान लो दोस्तों जैसे भी आप इस बटन पे क्लिक करेंगे, इस बटन पे क्लिक करने के बाद अब आपको ये रीडायरेक्ट अपने क्रोम में आपको लेकर आएगा, यानी आपको क्रोम में आपको रीडायरेक्ट कर देगा। अब जैसे भी आप यहाँ पर क्रोम में रीडायरेक्ट होने के बाद दोस्तों अब आपके यहाँ पर नीचे में क्या करना है, नीचे में आप यहाँ पर देख सकते हो री अकाउंट रिकवरी, आपके यहाँ पर नीचे में ईमेल और फ़ोन पे आपको क्लिक करना है। अब मान लो जैसे भी आप ईमेल और फ़ोन पे क्लिक करेंगे, ईमेल और फ़ोन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके यहाँ पर क्या करना है, आप चाहे तो अपने यहाँ पर आप ईमेल भी फिल कर सकते हो, नहीं तो आप अपना phone number भी डाल सकते हो। तो जैसे कि मैं दोस्तों मैं आशा करूँगा कि आप जिस भी Gmail अकाउंट को यहाँ पर आप रिकवर करना चाहते हो उस Gmail अकाउंट को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो जैसे कि मैं उस Gmail अकाउंट को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों मेरा जो यहाँ पे Gmail अकाउंट है, मैं उस Gmail अकाउंट को यहाँ पर फिल कर चुका हूँ। अब ये फिल करने के बाद नीचे में आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। अब मान लो जैसे भी आप यहाँ पर नीचे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब ये नीचे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने कुछ ऐसा नया पेज आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों ये जो आपका Gmail अकाउंट है, इस Gmail अकाउंट के यहाँ पर आपको password फिल करना है। अगर मान लो इस Gmail अकाउंट के यहाँ पर आपको password पता नहीं है तो नीचे में आपको ट्राई अनदर वे वाले बटन पे क्लिक करना है। अब उस बटन पे क्लिक करने के बाद फिर से दोस्तों अब आपके यहाँ पर अपना जो phone number है वो phone number आपको फिल करने को बोलता है। तो जैसे कि दोस्तों अब ये जो हमारा पेज है वो थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग ले रहा है। तो जैसे कि हमारा जो इंटरनेट है वो थोड़ा सा यहाँ पर स्लो चलने लगा है। तो अब आपके यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, अब आपके यहाँ पर एक verification code दिया जाता है। तो जैसे कि अब आपके यहाँ पर क्या करना है, इस बॉक्स में दोस्तों आपको phone number फिल करना है। अगर मान लो आपके पास phone number नहीं है तो नीचे में आपको फिर से I don't have my phone पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे भी आप मान लो I don't have my phone पे क्लिक करेंगे, अब उस बटन पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आपके सामने could don't sign you in कुछ ऐसा आपको यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिलता है। अब दोस्तों ये ऐसा प्रॉब्लम आपके सामने आने के बाद अब इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, तो इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तों मैं आपको अगले स्टेप में बताने बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों हम अगले स्टेप यहाँ पर चलते हैं। तो जैसे कि अब आपको अपने होम पेज पे आना है। अब मान लो दोस्तों जैसे भी आप अपने होम पेज पे आएंगे, होम पेज पे आने के बाद अब दोस्तों अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर जीमेल ऐप को ओपन करना है। तो जैसे कि दोस्तों मैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर जीमेल ऐप को ओपन कर चुका हूँ। अब ये जीमेल ऐप को ओपन करने के बाद ये जो आपका जीमेल है कुछ ऐसा आपको यहाँ पर ओपन होकर दिखाई देता है। अब ये ऐसा ओपन होकर दिखाई देने के बाद अब यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में एक प्रोफाइल का बटन देखने को मिलता है। तो जी हाँ दोस्तों, अब आपके यहाँ पर ऊपर के साइड में अपने प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे भी आप मान लो अपने प्रोफाइल के ऊपर आप क्लिक करेंगे, अब अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी सारे जीमेल अकाउंट्स लॉगिन हैं वो सारे जीमेल अकाउंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, अब आपके यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपके यहाँ पर एक नीचे में ऐड अनदर अकाउंट, आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। अब मान लो जैसे आप ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करेंगे, फिर से आपके सामने कुछ ऐसा आपको नया पेज देखने को मिलेगा। अब ये दोस्तों नया पेज क्या है, अब आपके यहाँ पर ऊपर के साइड में ये एक गूगल का आपको बटन दिया जाता है। तो जैसे कि आपको इस गूगल वाले बटन पे आपको एक बार क्लिक करना है। अब मान लो जैसे भी आप इस गूगल वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब ये इस गूगल वाले बटन पे क्लिक करने के बाद अब आपके यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करना है। अब मान लो दोस्तों जैसे भी आप यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे, कुछ सेकंड वेट करने के बाद अब आपके यहाँ पर क्या करना है, आपके यहाँ पर जो भी लॉक स्क्रीन का password है उस password को आपको फिल करना है, यानी उस password को यहाँ पर आपको डाल देना है। अब ये password डालने के बाद अब आपके सामने फिर से कुछ ऐसा नया पेज ओपन होकर आ ही जाता है। अब ये ऐसा नया पेज ओपन होकर आने के बाद दोस्तों अब आपके यहाँ पर क्या करना है, आप यहाँ पर नीचे में देख सकते हो ईमेल और फ़ोन। अब आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, ईमेल और फ़ोन पे आपको एक बार क्लिक करना है। ईमेल और फ़ोन पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आप जिस भी Gmail अकाउंट को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप रिकवर करना चाहते हो उस Gmail अकाउंट को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो जैसे कि मैं उस Gmail अकाउंट को मैं यहाँ पर डाल चुका हूँ। अब उस Gmail अकाउंट को यहाँ पर फिल करने के बाद फिर से दोस्तों आप यहाँ पर नीचे में देख सकते हो, नीचे में आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब मान लो जैसे भी आप यहाँ पर नीचे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब ये नीचे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आप यहाँ पर ऊपर की साइड में देख सकते हो वेलकम यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है।
तो इसकी वेलकम के नीचे आप देख सकते हो आपका जो यहाँ पर Gmail account है, उस Gmail account का दोस्तों आपके यहाँ पर password आपको फिल करना है, यानी आपको password डाल देना है। अब मान लो दोस्तों उस Gmail account का यहाँ पर आपको password पता नहीं है, तो नीचे में आप यहाँ पर देख सकते हो फॉरगेट password का एक बटन दिया जाएगा। तो जैसे कि अब आपको वो फॉरगेट password वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब मान लो जैसे आप फॉरगेट password पे क्लिक करेंगे, फॉरगेट password पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने कुछ ऐसा नया पेज आता है। अब ये नया पेज आने के बाद अब आपके यहाँ पर कुछ सेकेंड वेट करना है। अब मान लो दोस्तों जैसे भी आप यहाँ पर कुछ सेकेंड वेट करेंगे, कुछ सेकेंड वेट करने के बाद अब आपके सामने फिर से वेलकम बैक का आपको पेज यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ये जो आपका Gmail account है, ये Gmail account आपका यहाँ पर रिकवर हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो you can update your password now if you forget it, यानी ये जो आपका Gmail है दोस्तों ये रिकवर हो चुका है। आप चाहे तो यहाँ पर नीचे से अपना password आप अपडेट भी कर सकते हो, नहीं तो आप कंटिन्यू भी कर सकते हो। तो अब आपको मालूम, अब आपको क्या करना है दोस्तों, आप चाहे तो यहाँ पर अपना password आप अपडेट कर सकते हो। अब password अपडेट करने के लिए नीचे में आपको अपडेट password पे क्लिक करना है। अब ये नीचे अपडेट password पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आप यहाँ पर क्या करना है, एक अच्छा सा आपको स्ट्रॉन्ग password आपको क्रिएट करना है। अब दोस्तों password क्रिएट करने के लिए आपके यहाँ पर ऊपर के साइड में देख सकते हो आपके यहाँ पर दो बॉक्स दिए जाएंगे। इन दोनों बॉक्स में आपको दोस्तों क्रिएट password पे आपको एक password फिल करना है। उसी password को दोस्तों नीचे में आपको कंफर्म वाले बॉक्स में आपको पेस्ट करना है। अब इन दोनों बॉक्स में आपको password फिल करने के बाद नीचे में आपको एक सेव password ये वाला आपको बटन दिया जाएगा। तो जैसे कि अब आपके यहाँ पर क्या करना है, ये सेव password वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे भी आप सेव password वाले बटन पे क्लिक करेंगे, सेव password वाले बटन पे क्लिक करने के बाद अब ये जो आपका Gmail है ना दोस्तों, ये Gmail account आपका हंड्रेड परसेंट रिकवर होकर अपने मोबाइल फ़ोन में आ जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, आपको भी क्या करना है, आपको भी कुछ इसी तरीके से इस वीडियो को फॉलो करके आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर किसी भी Gmail account को रिकवर कर सकते हो। तो जी हाँ दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको ये कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता देना। तो हम मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।